बहुत बहुत स्वागत। और Parvinder Singh Sethi साहब, पहला सवाल आपसे ही। कांग्रेस ये कह रही है, बीजेपी तो छोड़िए, कांग्रेस वाले आपको अब कह रहे हैं कि जब किसान सड़क पर आए तब आप ये आंदोलन कर रहे हैं, इससे साफ तौर पर जाहिर होता है कि चुनाव जीतना आपका मकसद है, दरअसल आप किसानों के साथ नहीं हैं।
देखिए, चुनाव हर चीज़ राजनीति नहीं होती। चुनाव जीतना हर पार्टी का लक्ष्य होता है, वो एक अलग विषय की बात है। लेकिन अगर कांग्रेस ऐसी बात करती है, ये तो मुझे हंसी आती है। जब यहाँ पे एक कमेटी बनाई गई जिसके अंदर आठ प्रदेशों के चीफ मिनिस्टरों को इन्वॉल्व करा गया, उसमें कमलनाथ मध्य प्रदेश के और पंजाब के कैप्टन अमरिंदर सिंह थे, लेकिन उन्होंने इस बात का जिक्र किसी से किया नहीं। ये जो मैं आपको बताता हूँ, जितने भी प्रदेश हैं, चाहे उत्तर प्रदेश है, पंजाब है, मध्य प्रदेश है, ये सब कृषि प्रधान देश हैं। यहाँ पे चाहे कोई कांग्रेस का व्यक्ति है, चाहे बीजेपी का है, चाहे अकाली दल का है, सब किसान है, वो अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। हमने अपने किसान भाइयों के लिए अपना बीजेपी, देखिए जब ये ऑर्डिनेंस आया तो हमें आश्वासन दिया गया जो किसानों को इन्वॉल्व करके उनकी सारी सलाह लेके ही ये कानून आएगा। इसके लिए कृषि मंत्री कृषि तोमर साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई चंडीगढ़ के अंदर, लेकिन उसके बाद जब किसानों की शंके लेके सरकार के पास सुखबीर सिंह बादल जाते हैं और किसानों और सरकार के बीच में एक ब्रिज का काम करते हैं और सरकार अपना अड़ियल और तानाशाह रवैया दिखाती है, मजबूर होकर जो लोग हमें नहीं
नहीं नहीं नहीं, नहीं ब्रिज का काम आप कहां कर रहे थे? आप ब्रिज का काम कहां कर रहे थे? आप तो बीजेपी की ब्रिज पर सवार थे, आप पुल का काम नहीं कर रहे थे, बल्कि बीजेपी की जो पुल है सरकार की उस पर आप सवार थे।
नहीं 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 नहीं
मैं बता रहा हूं क्यों, देखिए मैं आंकड़ों की जुबानी बात करता हूं, इधर उधर की बात नहीं। आप सुन लीजिए, सुन लीजिए सेठी साहब, आप जवाब दीजिएगा, सुन लीजिए।
नहीं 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 नहीं
मैं आपको जो बता रहा हूं दर्शकों के लिए जानना जरूरी हो जाता है ये आंकड़ा। मैं आंकड़े के साथ आज बात कर रहा हूं। 26 सितंबर 2020 को आप अलग हुए सरकार से, जबकि 17 तारीख को, इसी महीने की 17 तारीख को लोकसभा से यह बिल पास होता है, 20 तारीख को राज्यसभा से भी पास हो जाता है, तब भी आप एनडीए के साथ रहते हैं। अचानक से आपको ख्याल आता है 26 तारीख को कि आप अलग हो जाते हैं, इसलिए आपकी मंशा पर सवाल खड़े हो रहे हैं। और नवजोत सिंह सिद्धू ने तो यहां तक कह दिया कि ऑल पार्टी मीटिंग में भी आपका समर्थन था, और जब आपको यह लगा कि कहीं किसान आपसे अलग ना हो जाए, बिदक ना जाए, चुनाव है सामने, तब आपने अपना एक अलग राह चुन लिया।
नहीं, देखिए आप मेरी बात को समझिए, ये एक हमारा इतना लॉन्गेस्ट सर्विंग अलायंस है भारतीय जनता पार्टी के साथ, हमारा वैचारिक मतभेद था। हम हम प्रधानमंत्री जी अगर किसी चीज़ का आश्वासन देते हैं, गृह मंत्री जी अगर किसी चीज़ का आश्वासन देते हैं, उसके ऊपर विश्वास करा जाता है।
जी
ये तो है नहीं कि इतना बड़ा जो अलायंस है एक दिन में तोड़ दिया जाता है। किसानों की शंकाएं लेके हम सरकार के पास जाते हैं, सरकार आश्वासन देती है, लेकिन उसके बाद जब वो कोई तानाशाह रवैया दिखाती है, अड़ियल रवैया दिखाती है और कोई फैसला नहीं करती, और जिन लोगों ने हमें चुनकर विधानसभा और लोकसभा में भेजा है, उन लोगों की उन लोगों की प्रॉब्लम्स के लिए खड़ा होना हर व्यक्ति का, हर पार्टी का, हर नेता का फर्ज है, और हमने वो फर्ज निभाया।
हम्म हम्म बिल्कुल है, बिल्कुल है, लेकिन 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 जब इसके पीछे वोट वाली पॉलिटिक्स नजर आती है तो सवाल खड़े होते हैं।
आप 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 नहीं
अभय दुबे जी, अभय दुबे जी कांग्रेस के नेता हमारे साथ हैं।
नहीं नहीं।